धमदाहा के Ralosapa प्रत्याशी Rameshkushwaha पर शनिवार की देर रात गोली चलाई गई, जिसमें वे बाल बाल बच गए। शहर के मधुबनी स्थित राष्ट्रीय लोक समता पार्टी के कार्यालय में पार्टी के धमदाहा विधानसभा प्रत्याशी Rameshkushwaha पर दो अज्ञात अपराधियों ने गोली चलाई थी, जिसमें वह बाल बाल बच गए। कुशवाहा के अनुसार चुनाव प्रसार से लौटने के क्रम में अपराधियों ने पहले ओवरटेक करके रोकने की कोशिश की थी। उनका आरोप है कि सत्ता पक्ष घबराकर इस तरह से हमले करवा रहा है, उनके कार्यकर्ताओं को धमकी दी जा रही है। उन्होंने जिला प्रशासन से सुरक्षा की गुहार लगाई है। पुलिस ने मामले की छानबीन।
जो है कि कमाल है। अभी हम लोग धमदाहा से आ रहे थे, तीन गाड़ी से थे, ओवरटेक हमारे ऊपर किया गया था। एक ब्लैक कलर का कार था, उसमें दो नौजवान था जैसा हमको लगा। वही आदमी जो है कि हमको यहाँ ऑफिस में लगा तो हम रूम के अंदर घुसे, तो जैसे रूम के अंदर घुसे तो गोलियां चली, जिसका एक गोलियां का जो है कि रूम के अंदर है, एक बाहर है। संजोग से रूम लगा दिए, नहीं तो स्पॉट डेड था मेरा। गोली 2-3 राउंड लगता है चला है, दो तो। हाँ, शंका जो है कि ये पॉलिटिकल है, ये जो है कि सत्ता पक्ष घबरा गया है धमदाहा को लेके, हमारा कार्यक्रम को देके ये लोग घबरा गया है, इस हिसाब से ये लोग कर रहा है। ये बिल्कुल सत्ता पक्ष के निशानी। हाँ, धमकी उमकी तो कहीं मिला था अभी, कई आदमी को हमारा धमकी मिल रहा है कि तुम लोग खुल के नहीं आ रहे हो, फील्ड में मत आओ, नहीं तो बहुत सारे आदमी को धमकी मिल रहा है, हमारे कार्यकर्ता को धमकी मिल रहा है। जी, गार्ड का आवेदन दे चुके हैं, अभी तक प्रशासन सोया हुआ है, कार्ड अभी तक नहीं मिला है, नहीं मिला है। हम लोग बहुत परेशान है, जो चाहिए हम मांग कर रहे हैं कि सुरक्षा मुहैया करावे। इससे पहले भी हम जो है कि दे चुके हैं, संजोग से 3 गाड़ी से थे, मेरे ऊपर कुछ नहीं हो पाया, लेकिन आज जो है कि छुटकारा देके हम रूम को घुस ही रहे थे कि गोली चला, हम देखे जैसे रूम के अंदर घुसने का कोशिश किया, अनजान चेहरा बुझाया तो जी निरंजन जी फोन किए हैं किनको किनको। हाँ, थाना से 2 गार्ड आया हुआ था बस, जो है कि वो भी बाहर है शायद। हाँ, नहीं कुछ नहीं।